हाल ही में फिल्म जुग जुग जियो के प्रमोशन के दौरान एक्ट्रेस नीतू कपूर से रणबीर कपूर की शादी, बहू alia bhatt और घर के बदले माहौल को लेकर खूब सारे सवाल पूछे गए थे, जिसके जवाब में नीतू ने कहा था, हाँ बेटा बदल गया है शादी के बाद। वहीं अब रणबीर कपूर ने भी आखिरकार पहली बार ये मान ही लिया कि उनकी लाइफ में उनकी लेडी लव आलिया के आने के बाद से बहुत कुछ बदला है। और सिर्फ इतना ही नहीं, रणबीर का तो ये भी मानना है कि आलिया से शादी के बाद वो खुद भी बदल गए हैं। दरअसल हाल ही में मुंबई में रणबीर कपूर की अपकमिंग फिल्म shamshera का ट्रेलर लॉन्च इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया, जहां रणबीर कपूर, वाणी कपूर, संजय दत्त और फिल्म के निर्देशक पहुंचे। इस दौरान रणबीर कपूर ने खुलकर मीडिया के सवालों का जवाब दिया। यहाँ तक कि रणबीर ने अपनी शादी और alia bhatt को लेकर भी बात कही। मीडिया से बातचीत के दौरान रणबीर ने बताया कि वो अपनी शादीशुदा जिंदगी में कितने खुश हैं और इस बारे में बात करते हुए रणबीर ने कहा, पिछले दो साल सबके लिए बहुत खराब रहे, लेकिन मेरे लिए तो कुछ ज्यादा ही खराब रहे। मैंने अपने पिता को खो दिया। आज वो होते तो इस फिल्म को देखकर बहुत खुश होते, लेकिन ये साल मेरे लिए बहुत अच्छा रहा। आलिया के साथ मेरी शादी हुई और मेरे करियर की दो बड़ी और बेहतरीन फिल्में रिलीज हो रही है। इस बारे में आगे बात करते हुए रणबीर ने कहा, मैं अपनी फिल्मों में कहता था कि शादी ये दाल चावल है, जिंदगी में थोड़े टंगड़ी कबाब, कीमा पाव, हक्का नूडल्स होने भी चाहिए, पर बॉस जिंदगी के तजुर्बे के बाद दाल चावल ही बेस्ट है, इससे अच्छा कुछ नहीं है। आलिया जो मेरी जिंदगी में है वो दाल चावल में तड़का है, अचार है, प्याज है, सब कुछ है। मैं आलिया से बेहतर पार्टनर अपनी जिंदगी में नहीं मांग सकता। वैसे रणबीर ने इशारों इशारों में जो बात कही वो सबकी समझ में तुरंत आ गई। वहीं अपनी अपकमिंग फिल्म में brahmastra और shamshera के बारे में बात करते हुए रणबीर ने कहा, आप देख सकते हैं कि इस बिग बजट फिल्म में वी एफ एक्स का भी इस्तेमाल किया गया है, तो ऐसी फिल्मों को बनाने में टाइम लगता है। फिर इस बीच कोविड भी आ गया। पता नहीं मैं इसे सौभाग्य की बात कहूं या फिर दुर्भाग्य की कि मेरी दोनों फिल्में करीब पैंतालीस दिनों के अंतर पर ही रिलीज हो रही है। वैसे आपको बता दें कि रणबीर कपूर और alia bhatt की लव स्टोरी की शुरुआत brahmastra के सेट से ही हुई थी और इसके रिलीज से पहले ही दोनों की शादी भी हो चुकी है। दोनों की शादी की तस्वीरें जब सोशल मीडिया पर आई थी तो फैंस दीवाने हो गए थे। वहीं अब ये कपल एक साथ brahmastra में बड़े पर्दे पर नजर आएगा। दोनों को बड़े पर्दे पर साथ देखने के लिए फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड है। वहीं brahmastra में रणबीर और आलिया के अलावा नागार्जुना, अमिताभ बच्चन और मौनी रॉय भी नजर आएंगे। फिल्म का डायरेक्शन अयान मुखर्जी ने करा है। वहीं इसके अलावा रणबीर कपूर की shamshera की बात करें तो shamshera में रणबीर कपूर के साथ साथ संजय दत्त और वाणी कपूर भी नजर आएगी। बाकी आपको रणबीर की किस फिल्म brahmastra और shamshera दोनों में से किस फिल्म का ज्यादा इंतजार है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ ये भी बताइए कि आपको रणबीर और आलिया की जोड़ी कैसे लगती है। शुक्रिया।